Akbar II, चलिए जानते हैं Akbar II के बारे में। इनका पूरा नाम अबू नासिर मोइनुद्दीन मोहम्मद Akbar शाह द्वितीय था। इनका जन्म 22 अप्रैल 1760 को मुकुंदपुर में हुआ और इनकी मृत्यु 28 सितंबर 1837 को दिल्ली में हुई। ये 19वें मुगल बादशाह थे। ये शाह आलम द्वितीय के पुत्र थे और इन्होंने 1806 से 1837 तक राज किए। उनके समय तक भारत का अधिकांश राज्य अंग्रेज़ों के हाथों में चला गया था और 1803 ईस्वी में दिल्ली पर भी उनका कब्जा हो गया। बादशाह शाह आलम द्वितीय अपने जीवन के अंतिम दिनों में eastindiacompany की पेंशन पर जीवन यापन कर रहे थे। उनके पुत्र बादशाह Akbar II सिर्फ नाम मात्र के ही बादशाह थे। Akbar II से गवर्नर जनरल लॉर्ड हेस्टिंग की ओर से कहा गया कि वह कंपनी के क्षेत्र पर अपनी बादशाहत का दावा छोड़ दे। लॉर्ड हेस्टिंग ने eastindiacompany की ओर से मुगल बादशाह को दी जाने वाली सहायता आदि की भी नज़रबंदी कर दी। इस पर Akbar II ने राम मोहन राय को राजा की उपाधि प्रदान की और उनसे इंग्लैंड जाकर बादशाह की पेंशन बढ़ाने की सिफारिश करने का आग्रह किए। Akbar II का लड़का और उनका उत्तराधिकारी बहादुर शाह द्वितीय भारत का अंतिम मुगल बादशाह थे। तो ये था Akbar II के बारे में।